तो दोस्तों ये कंफर्म हो चुका है कि 16 time world champion John Cena W Raw में रिटर्न आ रहे हैं और हम सब जानते हैं कि डब्ल्यू रॉ में रिटर्न आके जॉन सीना आखिर करेंगे क्या। जॉन सीना चैलेंज करेंगे ऑस्टिन थ्योरी को और ऑस्टिन थ्योरी और जॉन सीना का मैच हमें देखने को मिलेगा wrestlemania 39 में। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि इस मैच में जीतेगा कौन? क्या जॉन सीना ऑस्टिन थ्योरी को हरा के न्यू यूनाइटेड स्टेट चैंपियन बन पाएंगे या नहीं? ये सारी बातों का जवाब मैं आपको इस वीडियो में जरूर दूंगा, तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मैं आपको बताता हूं कि John Cena United State champion बन पाएंगे या नहीं। लेकिन सबसे पहले हम बात करते हैं कि जॉन सीना के पास जब यूनाइटेड स्टेट टाइटल था तो यूनाइटेड स्टेट टाइटल की क्या वैल्यू थी। यूनाइटेड स्टेट चैंपियनशिप एक मिड कार्ड चैंपियनशिप है, उस टाइटल को इतना कोई सीरियसली नहीं लेता था। लेकिन एक बार जॉन सीना को वो टाइटल मिला और उसके बाद से ये टाइटल भी एक मेन इवेंट टाइटल बन गया। जॉन सीना जब यूनाइटेड स्टेट चैंपियन थे तब जॉन सीना एक ओपन चैलेंज मैच रखते रॉ में, स्मैकडाउन में और पेपर व्यू में भी, और उसके बाद बहुत सारे ओपोनेंट आते हैं और बहुत सारे ओपोनेंट जॉन सीना को यूनाइटेड स्टेट टाइटल के लिए चैलेंज करते और जॉन सीना सबको हरा के अपने यूनाइटेड स्टेट टाइटल को बचा लेते। जॉन सीना ने यूनाइटेड स्टेट चैंपियन बनने के लिए बहुत कुछ किया है और यूनाइटेड स्टेट चैंपियन बन के जॉन सीना ने ये प्रूव कर दिया है कि वो यूनाइटेड स्टेट चैंपियन बन के भी टॉप के सुपरस्टार बन सकते हैं। जॉन सीना की वजह से यूनाइटेड स्टेट टाइटल WWE का एक मेन टाइटल बन चुका है और अब ये टाइटल है ऑस्टिन थ्योरी के पास। और ये न्यूज काफी पहले आ चुकी थी कि Austin Theory versus John Cena का मैच होगा यूनाइटेड स्टेट चैंपियनशिप के लिए। अब सवाल ये है कि क्या जॉन सीना ऑस्टिन थ्योरी को हरा के न्यू यूनाइटेड स्टेट चैंपियन बन पाएंगे या नहीं। तो मैं आपको बताता हूं कि जॉन सीना ऑस्टिन थ्योरी को हरा के न्यू यूएस चैंपियन बनेंगे या नहीं। देखिए दोस्तों, इस बात के काफी ज्यादा चांस है कि जॉन सीना ऑस्टिन थ्योरी को हरा देंगे और John Cena United State champion बन जाएंगे और उसके बाद फिर से John Cena United State title के लिए ओपन चैलेंज मैच करेंगे और उस मैचेस में बहुत सारे अपोनेंट आके जॉन सीना को फेस करेंगे। लेकिन मुझे लगता है कि उस चैलेंज में एक दो इवेंट तक ही जॉन सीना अपना टाइटल हार जाएंगे, क्योंकि जॉन सीना को wwe के अलावा भी और भी कुछ काम है। तो वो यूनाइटेड स्टेट चैंपियन wrestlemania 39 में बनेंगे तो जरूर, लेकिन उसके बाद वो जल्दी उस यूनाइटेड स्टेट टाइटल को हार जाएंगे, शायद ऑस्टिन थ्योरी के हाथों ही। तो दोस्तों आप लोग कमेंट में जरूर बताइए कि आपको कैसा लगेगा जब जॉन सीना wrestlemania 39 में ऑस्टिन थ्योरी को हरा के न्यू यूनाइटेड स्टेट चैंपियन बन जाएंगे। कमेंट में ये सारी सवालों का जवाब जरूर दीजिएगा और मैं मिलता हूं आपको थोड़ी देर में wwe के नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए thank you and good bye.